Welcome back to the YouTube channel J K paramedical info. यहाँ पर जो है अभी हम इस वीडियो में आपके सामने डिस्कस करेंगे कि आपको रैंक किस तरह से अलॉट होंगे, उसके बाद जो है आपकी सिलेक्शन किस तरह से होती है, किसको गवर्नमेंट सीट मिलेगी, किसको प्राइवेट सीट मिलेगी, ठीक है, सभी बातें हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो होता है आपका अभी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट आई है, इसके बाद जिन जिन कैंडिडेट्स के डॉक्यूमेंट पेंडिंग हैं, कौन से कॉलेज अवेलेबल हैं, कितने गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, कितने प्राइवेट हैं, कितनी सीट्स अवेलेबल हैं गवर्नमेंट में, क्या प्राइवेट में कितनी अवेलेबल हैं, कौन कौन से कॉलेज में कौन सा कोर्स अवेलेबल है नहीं है, इसकी जो है कॉलेज वाली अलग से एक मैंने वीडियो अपलोड की हुई है, आप जाकर देख सकते हैं। और आपको कॉलेजेस की पीडीएफ भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। देन सिलेक्शन प्रोसेस और जिन जिन डॉक्यूमेंट जो पेंडिंग है जिन कैंडिडेट्स के, उनको किस तरह से जाकर जो है डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट अपने सबमिट करवाने हैं, कहाँ पर सबमिट करवाने हैं, ठीक है, ये सभी मैंने इससे पहले जो वीडियो है उसमें अपलोड सभी बातें आपकी एक्सप्लेन की हुई हैं। इस वीडियो में हम सिर्फ देखेंगे आपका कि आपका जो है रैंक किस तरह से अलॉट होते हैं और आपको जो है सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होता है, कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन क्या रहती है और आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिलती है या फिर प्राइवेट कॉलेज में कितना कट ऑफ रहता है परसेंटेज वाइज। अभी काफ़ी ज़्यादा वही कमेंट आ रहे हैं तो उस पर ये मैं वीडियो एक डाल रहा हूँ। आप वीडियो एक बार पूरी देख लीजिए, क्योंकि पूरी देखने का मतलब ये नहीं है कि मुझे कुछ मिल रहा है इससे आपकी पूरी वीडियो देखने से। सिर्फ बात इतनी है कि अगर आप वीडियो पूरी नहीं देखते हैं, जो मैं वीडियो में यहाँ पर अभी एक्सप्लेन करूँगा आपके सामने, आप वही फिर क्वेश्चन वापस पूछेंगे, मेरा रैंक इतना है, मेरी परसेंटेज इतनी है और मेरे को क्या गवर्नमेंट सीट मिलेगी। देखें, आपको एक बार समझ लें अच्छे से वीडियो को, फिर आपको पता चल जाएगा कि किसको गवर्नमेंट सीट मिलेगी या किसको प्राइवेट मिलेगी, क्या प्रोसेस रहता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है पूरा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है आपकी लिस्ट आ चुकी है, डॉक्यूमेंट सबमिट होने के बाद आपकी एक रैंक वाइज लिस्ट अलॉट होगी। रैंक के लिए जो है आपका कल एक कमेंट में पूछ रहे थे आप कि रैंक किस तरह से अलॉट होते हैं। अभी जो है काफ़ी सारे बच्चों की किसी की 90 परसेंटेज है तो उसका रैंक जो है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पे जाके उसका आ रहा है सीरियल नंबर। देखें ये अभी सीरियल नंबर हैं, जिस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हुए हैं उस वाइज आपको सीरियल नंबर अलॉट हुए हैं। इसके बाद जब ये सब कुछ सबमिट हो जाएगा, इसके बाद जो है आपकी रैंक वाली लिस्ट आएगी जिसमें कि आपका परसेंटेज वाइज रैंक होंगे। अगर किसी की 90 परसेंट है तो उसको रैंक वन मिलेगा, उससे कम है तो उसको रैंक टू मिलेगा, उससे कम है रैंक थ्री मिलेगा। इसी तरह से जिस तरह से परसेंटेज कम होती जाएगी आपको सीरियल नंबर, आपका जो रैंक नंबर है वो नीचे नीचे अलॉट होता जाएगा, सभी को रैंक अलॉट होंगे। रही बात कोर्सेज़ की, आपको जीएनएम करना है, paramedical कोर्सेज़ करने हैं, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन करना है या आपकी लेटरल एंट्री है, ये आप जो है काउंसलिंग के टाइम में आपको पता चलेगा, ठीक है। आप काउंसलिंग के टाइम में खुद फिलअप करेंगे वहाँ पर जाकर कि आपको कौन सा कोर्स लेना है और कौन सा कॉलेज लेना है। आपको ये दो चीज़ें काउंसलिंग में प्रेफरेंस देना होता है, ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको बता दूं, अभी जो आपके टोटल नंबर ऑफ फॉर्म जो फिलअप हुए हैं, यहाँ पर जो सीरियल नंबर है वो 14,493 आप देख सकते हैं। ये बोपी की जो परसों जो है आपकी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट आई थी उसमें आपका लास्ट सीरियल नंबर है 14,493।
और जो है आपका ई बोचर में आपकी जो total number of seats available थी गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेजेस और गवर्नमेंट कॉलेजेस में अलग अलग कोर्सेज़ की, सभी कोर्सेज़ की जो है वो अलग अलग सारों की टोटल ओवरऑल जितनी सीट्स हैं 2022 के पैरामेडिकल कोर्सेज़ में, उसमें है आपके पास 14,426 सीट्स। अब इसमें से देखें, हमें कोई नहीं पता, ना हमें पता है, ना बोपी वालों को पता है, ना आप लोगों को पता है कि कौन सा कैंडिडेट कौन सा कोर्स करने जा रहा है और किस कोर्स में कितना। हाँ, हमें इतना पता है, फॉर एग्जांपल सबसे फर्स्ट सीरियल नंबर पे जो था आपका जीएनएम वाला कोर्स था अगर कॉलेज वाली लिस्ट में, तो आपके पास जीएनएम में four thousand one hundred sixty five seats हैं। इसी तरह से एएनएम में three hundred thirty five seats हैं। मेडिकल असिस्टेंट में आपके पास three thousand one hundred fifty three seats हैं। और हर कॉलेज के आगे गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस की सीट्स अवेलेबल हैं। किस कॉलेज में कौन सा कोर्स अवेलेबल है वहाँ पर वो भी आपको कॉलेज वाली पीडीएफ में आराम से दिख जाएगा। ठीक है, ये आपको एक बेसिक ओवरव्यू पता चल गया क्या क्या होता है क्या नहीं होता, किस तरह से रैंक मिलेंगे आपको। अच्छा, लेबोरेटरी सॉरी लेटरल एंट्री वालों का क्वेश्चन था कि जो है उनकी परसेंटेज किस बेस पे आती है या फिर उनके रैंक किस तरह से, उनके लिए एक अलग से जो है आपकी पीडीएफ या आप बोल लीजिए लिस्ट आउट होती है, जिसमें कि आपका लेटरल एंट्री वाले जितने कैंडिडेट्स हैं उनको वहाँ पर परसेंटेज वाइज उनके रैंक अलॉट होते हैं। ठीक है, और आप काउंसलिंग के टाइम में जाके आपका जो है आपको ट्वेल्थ बेस वालों से कोई लेना देना नहीं है, आपका लेटरल एंट्री में ही जो है आपकी काउंसलिंग होगी और लेटरल एंट्री वालों के साथ ही आपको सीट्स मिलेंगी और उनके साथ ही आपका कंपटीशन है या फिर परसेंटेज वाइज आप ही का बनेगी लिस्ट। चलिए इसके बाद सबसे पहले आप मैं बता दूं आपको कि गवर्नमेंट कॉलेजेस और प्राइवेट कॉलेजेस में क्या फ़र्क है। गवर्नमेंट सीट्स भी हैं, प्राइवेट सीट्स भी हैं, कुछ कॉलेजेस में जो है आपके अलग अलग कोर्स अवेलेबल हैं, कुछ में अवेलेबल नहीं भी हैं। ठीक है, मैं आपको एग्जांपल देता जाऊंगा, आप एग्जांपल से समझते जाएं, चाहे आप कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं। एक एग्जांपल काफ़ी है आप सबको समझना समझाने के लिए। सबसे पहले रिजर्वेशन के लिए आप देख लीजिए कि रिजर्वेशन किस तरह से मिलती है। अगर आपको कैटेगरी कोई आपने अप्लाई की है तो उसमें आपको किस तरह से सीट्स मिलती हैं। सबसे पहले आठ परसेंट रिजर्वेशन मिलती है आपको एस सी में, एस टी में मिलती है आपको टेन परसेंट रिजर्वेशन। बाकी जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड में हमारे पास अलग अलग कास्टेज आती हैं, जैसे ओ एस सी, उसमें आपको फोर परसेंट मिलता है, A L C I B जो है इनका फोर परसेंट रहता है, आर बी ए का टेन परसेंट, पहाड़ी स्पीकिंग पीपल का आपका रहता है four percent, E W S का टेन परसेंट और फिजिकली चैलेंज पर्सन जो है उनका यहाँ पर फोर परसेंट कोटा रहता है। और बाकी जो है आपका थ्री परसेंट, वन परसेंट और टू परसेंट जो है पैरामिलिट्री वाले चिल्ड्रंस का और डिफेंस पर्सनल्स का, और जो है आपका स्पोर्ट्स में जो अगर कुछ आपने लगाया है स्पोर्ट्स कैटेगरी, इनका भी टू परसेंट यहाँ पर कोटा रहता है आपका गवर्नमेंट सीट्स में। ठीक है, प्राइवेट सीट्स में तो आ, कोई लेना देना ही नहीं होता, क्योंकि वो तो हर किसी को मिल ही जाएगा परसेंटेज वाइज। ठीक है, ये गवर्नमेंट जब इंस्टीट्यूशंस की बात आती है तो तब आपको रिजर्वेशन और कैटेगरी की ज़रूरत पड़ती है आपको। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होता है, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आपके पास सीट्स कितनी हैं, fourteen thousand four hundred ninety three. Then total number of application form fill up हुए हैं, सॉरी, और टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं fourteen thousand four hundred twenty six. सबसे पहले जी एन एम में आपके पास हैं four thousand one hundred sixty five seats. अब हमें इन कैंडिडेट्स में से किसी को नहीं पता कि कौन सा कैंडिडेट जीएनएम करना चाहता है, कौन सा मेडिकल असिस्टेंट करना चाहता है, कौन सा एक्सरे, कौन सा जो है डायलिसिस असिस्टेंट, ये सब कुछ तो हमें नहीं पता। हम एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले फॉर एग्जांपल हमारे पास जीएमसी जम्मू की बात करते हैं और जीएमसी श्रीनगर की बात करते हैं। जीएमसी जम्मू में हमारे पास अगर है टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स 160 और जीएमसी श्रीनगर में हमारे पास टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स हैं 200, ठीक है। अब रिजर्वेशन के हिसाब से मैं आपको बता दूँ, देखें सबसे पहले जो है आपका एससी में अगर रिजर्वेशन है, अगर आपने एससी कैटेगरी से अप्लाई किया है तो आपके पास जो है जीएमसी श्रीनगर में 60 सीट्स होंगी और जो है जीएमसी जम्मू में 12 से 160 में से 12 से 13 सीट्स आपको मिलेंगी। एसटी में इसी तरह से 20 सीट्स देखने को मिलेंगी और 16 देखने को मिलेंगी आपको जीएमसी जम्मू में। ओएससी में आपको 8 सीट्स, एएलसी में 8, आरबीए में आपको 20 सीट्स देखने को मिलेंगी, पीएसपी में 4 सॉरी 8 सीट्स, ईडब्ल्यूएस में फिर से 20 सीट्स और फिजिकली चैलेंज पर्सन के लिए 8 सीट। टोटल यहाँ पर जो 108 सीट्स हैं ये आपकी जो है वो कैटेगरी के लिए रिजर्व हैं। उनमें से 200 में से बचती है हमारे पास 92 सीट्स जो कि ओपन मेरिट या फिर आप जनरल कैटेगरी के लिए बोल लीजिए उनकी है जिनके पास कोई कैटेगरी नहीं है। बाकी 108 नंबर ऑफ़ सीट्स जो हैं वो आपकी कैटेगरी को रिजर्व रहेंगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि फॉर एग्जांपल आपने अप्लाई किया है एससी कैटेगरी से और आपकी परसेंटेज है 80 परसेंट, ठीक है। मान लीजिए आपकी 80 परसेंट है और आपने एससी कैटेगरी से अप्लाई किया है यहाँ पर जीएमसी श्रीनगर के लिए आप जीएनएम कोर्स परसू करने के लिए एससी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हैं, 80 परसेंट आपकी है, ठीक है। देन मैं आपको बता दूँ अगर आपकी 80 परसेंट है, टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है हमारे पास 16, तो आपकी 80 है तो सबसे पहली सीट मिलेगी आपको एससी कैटेगरी में से। अगर 80 से कम है आपकी 79 है तो दूसरी सीट्स आपको अलॉट होगी। तीसरी है अगर तीसरी सीट अगर है उससे कम परसेंटेज में इसी तरह से आपको अलॉट होगी। अगर किसी कैंडिडेट की परसेंटेज आपसे ज़्यादा है तो वो सीट्स पहले उसको मिल जाएगी। अब हमको ये नहीं मालूम कि आ, कौन सा कैंडिडेट जीएनएम करना चाहता है और जीएमसी श्रीनगर का उसने प्रेफरेंसेस दिया है। हो सकता है आपका रैंक आए 500 और जब तक आपकी काउंसलिंग का टर्न आए तब तक जो है आपकी जीएमसी श्रीनगर में जीएनएम की 16 सीट की 16 सीट फिलअप होगी हों, क्योंकि तब तक जो है आपसे पहले जो कैंडिडेट होंगे एससी कैटेगरी के उनकी परसेंटेज भी आपसे ज़्यादा होगी और उनका रैंक भी आपसे पहले होगा और पहले ऊपर होगा और उनकी काउंसलिंग पहले होगी। अगर वो जीएनएम कोर्स परसू करते हैं तो 80 वाले को पहले मिलेगी, फिर 79 वाले को, 75 वाले को, 72 वाले को, 70 को। आ, हमें नहीं पता ना कि हाई मेरिट कितना जाने वाला है। हर सीट के लिए ये क्राइटेरिया लागू होता है और हर सीट के लिए इसी तरह से सिलेक्शन होती है, ठीक है, चाहे वो paramedical कोर्सेज हैं चाहे वो जीएनएम है। मैं आपको यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ, ठीक है।
तो जिसकी सबसे ज़्यादा परसेंटेज है उसको सबसे पहले सीट मिलेगी। अब हो सकता है आपका जैसे फर्स्ट डे काउंसलिंग चली और फर्स्ट डे में अगर आपको जीएनएम प्रेफरेंस देना था, सिक्सटीन सीट अवेलेबल थी और सिक्सटीन सीट की सिक्सटीन सीट ही फिलअप फिलअप होगी वहाँ पर, तो आप दूसरे दिन काउंसलिंग के लिए जाएंगे तो आपको जीएमसी श्रीनगर बिल्कुल नहीं मिलने वाला, ठीक है, क्योंकि वो सीट्स पहले से ही फिलअप हो चुकी होंगी और उनकी परसेंटेज आपसे ज़्यादा होगी। तो इसलिए यही है कि आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलता, गवर्नमेंट सीट्स जल्दी फिलअप हो जाएंगी पहले ही, आपको privatecollege ज़रूर मिल सकता है। हम किसी को यहाँ पर डीमोटिवेट नहीं करना चाहते कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि मैंने सिर्फ आपको बताया है यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होता है। अगर सबसे ज़्यादा कैंडिडेट की सबसे ऊपर वाले की परसेंटेज है, आपकी परसेंटेज मान ली हमने वही एटी है अगर, तो एटी से अगर सिक्सटीन कैंडिडेट हैं जिनकी एट्टी परसेंटेज से ज़्यादा है तो फिर तो सीट्स उनको ही मिलेंगी ना, आपको तो नहीं मिल सकती। इसी तरह से आप यहाँ पर बार बार कमेंट में पूछते हैं कि मेरी इतनी परसेंटेज है, इतनी परसेंटेज है, क्या हमें सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी। देखिए मैंने आपको क्राइटेरिया बता दिया किस तरह से सिलेक्शन होती है। तो अब देखें वहाँ पर जाके कितने कैंडिडेट हैं जो करते हैं अप्लाई। आपको काउंसलिंग के लिए ज़रूर जाना है, ये तो उसी टाइम पता चलता है। ऐसे हम कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, ना ही किसी को हम खुद से बता सकते हैं कि आपको मिलेगा ही मिलेगा, आपको गवर्नमेंट मिलेगा, प्राइवेट मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। होप आपको अच्छे से सब कुछ समझ आ गया होगा। हमारे चैनल पर पहली बार हमारे साथ जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेंगे, लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर लीजिए, किसी और को भी अगर कन्फ्यूजन है तो आप, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thank you so much.